हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो मेरा नाम है अरुण, मैं हूं एक सॉफ्टवेयर डेवलपर और साथ ही साथ एक यूट्यूबर एजुकेटर, और आप सभी को मैं अपने चैनल पे करियर गाइडेंस, कोर्स, जॉब से रिलेटेड जानकारी देता रहता हूं और ये बिल्कुल जेन्युइन होती है। जो लोग पुराने हैं वो मेरे चैनल के बारे में जानते हैं, तो अभी तक आपने बेल नोटिफिकेशन ऑन नहीं किया तो ऑन करिए, और जो लोग पहली बार आए इस चैनल पे तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पे ऐसी जेन्युइन वीडियोज़ मिलेंगी जिससे आपको अपना करियर में ट्रांसफॉर्म करने का बहुत ही एक शानदार मौका मिलेगा। तो मैं बात कर रहा हूँ कॉमर्स स्ट्रीम के बच्चों के लिए, अगर आप इलेवंथ में हैं या class 12th में हैं, किस तरीके से आपको 2024 का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसकी तैयारी पुख्ता कर सकते हैं, कैसे अपनी तैयारियों में अपना चार चांद लगा सकते हैं, उसके बारे में बात करने वाला हूँ मैं। क्या आपकी स्ट्रेटजी रहने वाली है, किस तरह का आप टाइम टेबल रखेंगे, तो मैं आपको एक स्ट्रेटजी बताऊँगा। ये इस वीडियो का पार्ट वन है, पार्ट टू मैं लेकर आऊँगा, बट उससे पहले आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि सर पार्ट टू में आप क्या बताना चाहिए। अगर अभी आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, स्कूल से आते हैं, चार तीन बजे आते होंगे, चार बजे आते होंगे, मॉर्निंग का स्कूल होगा तो, तो थक जाते होंगे, ज़्यादा पढ़ाई कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, I don't know, but आपको इस टाइम पे पाँच से छः घंटे सेल्फ स्टडी में ज़रूर देना चाहिए। अगर आप ट्यूशन जा रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आप ट्यूशन्स नहीं जा रहे हैं, सिर्फ सेल्फ स्टडी पे कर फोकस है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ाई करने की ज़रूरत है। हो सकता है आपको किसी ऑनलाइन कोर्स में एडमिशन लेना पड़ जाए, क्योंकि अगर आप बाहर ट्यूशन पढ़ने जाएंगे ना तो आपका ट्रैवलिंग टाइम भी बहुत ज़्यादा लगने वाला है, आपको इस वक्त टाइम वेस्ट नहीं करना है। अगर आप ट्वेल्थ क्लास में हैं तो अगले साल बोर्ड्स एग्जाम होंगे, लेकिन अगर आप इलेवंथ क्लास में हैं तो हल्के में मत लीजिए इस क्लास को, क्योंकि इलेवंथ क्लास भी बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, उसका पेपर भी हार्ड आता है। आपको एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी होना चाहिए, आपके पास प्रॉपर प्लान होना चाहिए। देखिए ये वीडियो बना रहा हूँ उन्नीस अक्टूबर के दिन, तो आप समझ सकते हैं कि आपका एग्जाम है जो है मार्च में होने वाला है, तो आपके पास सिर्फ दो से तीन महीने ही बचे हुए हैं। कोशिश करिए कि आप दिसंबर तक अपने सिलेबस को ख़त्म कर पाएँ। अगर अभी तक आपने अपने सिलेबस को ख़त्म नहीं किया तो फटाफट अपने कोर्स को, सिलेबस को ख़त्म करने का ट्राई कीजिए। टाइम टेबल आपको किस प्रकार से बनाना है दोस्तों मैं आपको बता दूं, हो सकता है किसी के पास पांच सब्जेक्ट्स हो, हो सकता है किसी के पास छः सब्जेक्ट्स हो। Accounts, business study, economics, mathematics, ये तो सबके पास होती है। कुछ कॉमर्स वाले ऐसे भी होते हैं जिनके पास नॉन मैथ्स यानी मैथ्स नहीं भी होती है। आप लोगों के जो जो सब्जेक्ट्स है सबसे पहले कमेंट सेक्शन में अपने सब्जेक्ट्स लिखते जाइए, कितने सब्जेक्ट जिससे मैं समझ पाऊँ आप क्या क्या सब्जेक्ट्स पढ़ाई कर रहे हैं। इलेवंथ में है ये भी लिखिए, जो ट्वेल्थ में है वो ये भी लिखिए, अपना क्लास लिखिए और अपना सब्जेक्ट्स की लिस्ट कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। आपको एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाना है। अब मैं अगर प्रॉपर टाइम टेबल आपको टाइम वाइज बना दूंगा ना तो आप लोग फॉलो कर ही नहीं पाएंगे, इसलिए मैं चाहता हूं आप लोग अपने अकॉर्डिंग टाइम टेबल को सेट करें। मैं एक आपको एक आइडिया दे देता हूं। जैसे मान लेते हैं आपका मॉर्निंग का स्कूल है और आप दोपहर को आते हैं दो बजे तक, इनफैक्ट कई लोग तीन या चार बजे भी जाते हैं घर आते आते। अगर आपका दोपहर का स्कूल है तो फिर उसके लिए बात अलग करूंगा मैं, उसके लिए आप मेरे को बता देना किस तरह का टाइम सेट करना है। ये मॉर्निंग वाले बच्चों के लिए है। वैसे जो लोग इवनिंग में पढ़ते हैं वो भी इस वीडियो को एक बार देख लें, वीडियो को छोड़ के मत जाइए।
चार बजे तक आते हैं, एक आध घंटा आप ज़रूर रेस्ट करेंगे। अगर आप भी इंसान है, रोबोट नहीं है, तो आपको चौबीस घंटे पढ़ाई नहीं करनी है और ना मैं बोल रहा हूँ आपको चौबीस घंटे पढ़ाई करने के लिए। बस आपको क्या करना है, चार से पाँच घंटे स्टडी के लिए निकालने हैं, लेकिन आपको कंसिस्टेंट रहना है, डेली पढ़ना है। ये नहीं करना कि आज छः घंटे पढ़ लिए, आठ घंटे पढ़ लिए, बिल्कुल सोए ही नहीं और अगले दिन अब पता चल रहा है आप बस बिस्तर पर पड़े हुए हैं और मोबाइल चला रहे हैं। तो ये नहीं करना है। चार घंटे पढ़िए लेकिन रोज़ पढ़िए, पाँच घंटे पढ़िए लेकिन रोज़ पढ़िए। इस तरह की स्टडीज आपको अपनानी है। रोज़ दो सब्जेक्ट से ज़्यादा नहीं पढ़ने हैं दोस्तों, तीन सब्जेक्ट्स पढ़ने की कोशिश मत करना, इससे आपका दिमाग ख़राब होगा और आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। स्कूल में तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स की पढ़ाई हो जाती है, लेकिन जब आप सेल्फ स्टडी करते हैं ना तो आपको अपने मन को फोकस करना होता है, बनाना पड़ता है फोकस में क्या पढ़ रहा हूँ उसको समझना पड़ता है, अपने दिमाग में बैठाना होता है और एग्जाम की प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग आपको उस हिसाब से उसको याद करना होता है। रट्टा नहीं मारना है, आपको समझ के याद करना है। तो बस दो सब्जेक्ट पढ़िए। जब भी स्कूल से आइए थक के तो खाना वाना खाने के बाद थोड़ा रेस्ट करिए, उसके बाद आप पढ़ने बैठ जाइए चार से पाँच घंटे। बीच में दो बार ब्रेक लेना है, एक बार एक सब्जेक्ट का ब्रेक लेना है, दूसरी बार दूसरे सब्जेक्ट का ब्रेक लेना है और फिर लास्ट में आधा घंटा बचता है तो थोड़ा रिवाइज भी कर लीजिए आज मैंने पढ़ा क्या है, क्योंकि जिनका दिमाग कमज़ोर है, जो वीक स्टूडेंट्स हैं, उनको रिवीजन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो दो सब्जेक्ट्स एक दिन में पढ़िए बस, उसके बाद अगले दिन दूसरे दो सब्जेक्ट्स पढ़िए और उसके बाद तीसरे दिन अगर आपके पास छः सब्जेक्ट है तो दूसरे दो सब्जेक्ट पढ़िए और अगर पाँच हैं तो फिर एक सब्जेक्ट पढ़ने के बाद कोई एक सब्जेक्ट को फिर से रिपीट करिए, लेकिन तीन डिफरेंट सब्जेक्ट्स आपको एक दिन में नहीं पढ़ने हैं। और इस तरीके से पढ़ाई करनी है, बिल्कुल भी लाइटली नहीं लेना है। अक्टूबर ख़त्म होने वाला है, कोशिश करना दिसंबर तक आप अपने सिलेबस को ख़त्म कर सकें। और जनवरी में प्री बोर्ड्स होते हैं इलेवेंथ क्लास में, तो फिर आपके यूनिट टेस्ट वगैरह या टर्म टू एग्जाम होते हैं। तो जनरल तौर पे आपको इसी तरीके से पढ़ाई करनी है, बहुत ज़्यादा जो है ओवर थिंकिंग नहीं करना, सोचना नहीं है। देखिए मैं जब इलेवन ट्वेल्थ में था, मैंने साइंस स्ट्रीम लिया था, तो साइंस स्ट्रीम लेने के बाद मेरे को कितना डिफिकल्ट पड़ा था, क्योंकि मैं हिंदी मीडियम का स्टूडेंट था और सीधा मैं साइंस स्ट्रीम लेने के बाद इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करने लग गया, तो मेरे लिए काफ़ी डिफिकल्टी फेस हुई थी। मैं अपने स्कूल टाइम का एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ कि किस तरीके से मैंने पढ़ाई करी थी। उस वक्त मैं ट्यूशन जाता था, लेकिन दोस्तों आज का जो ज़माना है वो ऑनलाइन चीज़ों का हो गया है। अब आपको बाहर ट्यूशन जाने की ज़रूरत ही नहीं है, आप कोई ऑनलाइन कोर्स खरीद लीजिए, किसी कोर्स में एनरोल हो लीजिए और सेल्फ स्टडी पर ज़रूर फोकस कीजिए। जैसे मैंने टाइम टेबल आपको बताया है, हर दिन दो सब्जेक्ट्स, दो से ज़्यादा सब्जेक्ट नहीं पढ़ेंगे, पाँच से छः घंटा जरूर पढ़ें। छः घंटा नहीं पढ़ पा रहे तो कम से कम पाँच घंटा पढ़ें। स्कूल से आने के बाद छुट्टी है उस दिन आप आराम से छः से सात घंटे पढ़ सकते हैं। और एक बात का और ध्यान रखिएगा, जिस सब्जेक्ट्स में आप वीक हैं, कमज़ोर हैं ना, उस सब्जेक्ट में आपको ज़्यादा टाइम देना है, ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करनी है, ज़्यादा आपको समझना है। जिसमें स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स हैं ना, जो आपकी स्ट्रॉन्ग है, मतलब आप मान लेते हैं अगर आपकी मैथ स्ट्रॉन्ग है तो आप मैथ्स को ज़्यादा टाइम देंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। जो आप वीक सब्जेक्ट है, मान लीजिए आपका इंग्लिश वीक है, हो सकता है किसी का बिजनेस स्टडी वीक हो, किसी का अकाउंटेंसी वीक हो सकता है, तो किसी का इकोनॉमिक्स वीक हो सकता है। बहुत बच्चों को इकोनॉमिक्स समझ में नहीं आता है, तो जब आपको इकोनॉमिक्स समझ में नहीं आता है तो आप इकोनॉमिक्स में ज़्यादा टाइम दीजिए, ज़्यादा उसमें पढ़िए, देखिए क्या चीज़ समझ में नहीं आ रही है। ट्यूशन जाते हैं, ट्यूशन वाले टीचर से पूछिए, ऑनलाइन कोर्स ले रखा है तो उसमें डाउट्स में पूछिए, कुछ ना कुछ करिए दोस्तों, नोट्स बनाएं, एक प्रॉपर तरीके से पढ़ाई करें। तो आज की वीडियो में इतना ही।
अगर आपको लगता है इस वीडियो में कुछ मिस आउट हो गया तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। इसका मैं पार्ट टू भी लेकर आऊँगा कि क्या आपकी स्ट्रेटेजी, क्या आपके टाइम टेबल प्रॉपर, अगर आप चाहते हैं एक टाइम टेबल बनाओ सिर्फ कॉमर्स के लिए इलेवंथ और ट्वेल्थ के लिए कि किस टाइम पे कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, क्या करना है, तो उसके लिए मैं चाहूँगा आप अपने सब्जेक्ट्स लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में, कौन कौन से आपके पास सब्जेक्ट्स है और आप कौन सी क्लास के स्टूडेंट्स हैं और आपके स्कूल का क्या टाइमिंग है। इस हिसाब से मैं आपका पार्ट टू लेकर आ जाऊंगा। वीडियो थोड़ी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, बताइए उनको कि मेरा एक ऐसा चैनल है जिसमें मैं school students, career, job related जितने भी चीज़ें हैं इन सब से रिलेटेड बातें मैं करता रहता हूँ, बिल्कुल जेन्युइन बात बताता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छे लगे जरूर लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करिए, फटाफट बेल आइकन ऑन करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू के साथ। कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिए। चलिए, थैंक यू सो मच.